ॐ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयोः श्रित्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। नमः श्रीयतिराजाय विवेकानन्दसूरये सच्चित्सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे। भगवान श्री रामकृष्ण देव, श्री माँ शारदा देवी एवं स्वामी विवेकानंद की कृपा से हमारे यहाँ सत्संग भली भांति चल रहा है। आप लोगों का उत्साह हमारा उत्साह बढ़ाता है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं समस्त रामकृष्ण मठ एवं रामकृष्ण मिशन के दसवें परमाध्यक्ष परम परम पूज्य स्वामी वीरेश्वरानंद जी महाराज, इनके कुछ संस्मरण स्वामी वीरेश्वरानंद ए डिवाइन लाइफ पुस्तक में जो प्रकाशित हुए हैं बंगला, हिंदी एवं इंग्लिश में, उसके कुछ अंशों का हम लोग यहाँ पर अनुध्यान कर रहे हैं। उसी संदर्भ में चर्चा करेंगे आज स्वामी नित्य मुक्तानंद जी, जिनको कि हम लोग गणेश महाराज के नाम से भी जानते हैं। दीर्घ कई वर्षों तक वे रामकृष्ण मठ एवं रामकृष्ण मिशन के बारहवें परमाध्यक्ष पूजनीय भूतेशानंद जी महाराज के सेक्रेटरी रहे। फिलहाल वे मायरबाड़ी, जिसको मायरबाड़ी कहा जाता है, उद्बोधन भवन, वहाँ पर वे अध्यक्ष हैं। तो उन्होंने श्यामला ताल में ज्वाइन किया था, साथ में एक और महाराज ने भी ज्वाइन किया, कार्तिक महाराज, जिनके संस्मरणों के बारे में हमने पहले ही चर्चा कर ली है। तो जब दोनों ट्रेनिंग सेंटर में एक ही साथ आए, अब दो वर्ष का ट्रेनिंग का ट्रेनिंग का पीरियड पूरा हो गया, उसके बाद में फिर सब ब्रह्मचारियों का पोस्टिंग होता है विभिन्न सेंटर्स में। ऐसा कोई आवश्यक नहीं है कि जिस सेंटर से वे ब्रह्मचारी आए हैं उसी जगह पर वे लौट जाएं। ये हेडक्वार्टर्स ही ठीक करता है किस प्रकार से सुविधा के अनुसार उनको विभिन्न सेंटर्स में भेजते हैं।
तो इन लोगों के मन में था कि कहाँ भेजेंगे, जो भी होगा सभी जगह तो भगवान श्री रामकृष्ण देव बैठे हैं, यही सोच करके बैठे हुए थे। अब हुआ ऐसा कि पूज्य आत्मस्थान जी महाराज ने पूज्य भूतेशानंद जी महाराज को कहा कि हमने यह तय किया है कि ब्रह्मचारी गणेश और ब्रह्मचारी कार्तिक इन दोनों को सेवक के रूप में दिया जाएगा। एक को पूजनीय प्रभु महाराज वीरेश्वर जी महाराज के पास और एक को आपके पास। तो आप बताइए आप किसको लेंगे? तो पूज्य भूतेशानंद जी महाराज ने कहा, देखो भाई, पूज्य वीरेश्वरानंद जी महाराज मुझसे सीनियर हैं, उनको पहले पूछो, वो जिसको लेना चाहे ले, उसके बाद में जो बचेगा मैं लूंगा। तो फिर पूज्य वीरेश्वरानंद जी महाराज को पूछा गया, तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं बड़ा हूं तो बड़े भाई को ही लेता हूं, कार्तिक को ही लेता हूं। इस प्रकार से कार्तिक महाराज हुए सेवक प्रभु महाराज के और गणेश महाराज हुए सेक्रेटरी पूजनीय भूतेशानंद जी महाराज के। तो इस प्रकार से कार्तिक और गणेश ये दो भाई थे, इसीलिए मानो इन लोगों ने ये कहा, ये दो भाइयों में से ये दोनों प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट को उनका सेवक के रूप में पोस्टिंग किया जाएगा। तो इन दोनों को लेकर के पूज्य प्रभु महाराज वीरेश्वरानंद जी महाराज काफी मजाक किया करते थे, विनोद किया करते थे। Rajkot में जब Ramakrishna Ashram Rajkot में जब मंदिर की प्रतिष्ठा थी 1979 में, तब की बात है। तो पूज्य हमारे गणेश महाराज भी आए थे पूज्य भूतेशानंद जी महाराज के साथ। तो वे ऊपर से छत पर से उस समय सांस्कृतिक कार्यक्रम भी बहुत हुए थे, प्रवचन भी बहुत हुए, सांस्कृतिक कार्यक्रम भी हुए। तो वो सांस्कृतिक कार्यक्रम जब देख रहे थे पूज्य महाराज ये हमारे नित्य मुक्तानंद जी, उस समय उन्होंने देखा कि वहाँ प्रभु महाराज आ रहे हैं, वीरेश्वरानंद जी। उनको भी उस समय सांस्कृतिक कार्यक्रम में एक गुजराती नृत्य हो रहा था, ट्रेडिशनल गुजराती नृत्य। तो पूज्य महाराज जी ने जब सुना तो वो भी इस प्रकार से आए, तो उनको भी देखने की इच्छा हुई। तो पूज्य फिर नित्य मुक्तानंद जी ने उनकी सब व्यवस्था की, छत पर, छत पर से देखने की सब व्यवस्था की और साउंड बॉक्स को उनके पास में ले आए।
फिर जब हैदराबाद में गए थे पूज्य महाराज, तब की बात है, जब गणेश महाराज वहां पर गए तो कहा, अरे गणेशो मोदक प्रिय, इसको लड्डू दो भाई, लड्डू दो, गणेश को तो मोदक प्रिय लगता है ना। <laughs> इस प्रकार से मजाक किया करते थे पूज्य प्रभु महाराज इनके साथ, गणेश महाराज के साथ। स्वामी चैतन्यानंद जी, जिनको हम स्वरूप महाराज के नाम से भी जानते हैं, जिन्होंने यह जो पुस्तक है उसके संपादन में बहुत बड़ा अपना योगदान दिया है, वे अपने संस्मरण लिखते हैं कि एक बार ऐसा हुआ कि वो पूज्य महाराज जी को प्रणाम करने जा रहे थे तो महाराज ने मना कर दिया। तो उनको थोड़ी चिंता हुई, क्यों पूज्य महाराज जी हमको प्रणाम करने नहीं दे रहे हैं पैर छू करके। फिर उतनी देर में ये दो, उनके पहले दो भक्तों ने प्रणाम किया था, वो चले गए। उसके बाद में ये लोग अंदर आए तो ये दो सनम स्वामी जी थे, दो ब्रह्मचारी थे, दोनों को प्रणाम करने से मना कर दिया। उतने में मूरत राम आए, जो नापित हजाम, उनको भी महाराज ने प्रणाम करना मना कर दिया। तो नापित तो ऐसा बोल चुप रहने वाला था, महाराज ऐसा हम, हम पर क्यों अन्याय कर रहे हैं, क्यों हमको पैर छूने नहीं दे रहे हैं। तो महाराज का देखो, इसके जस्ट अभी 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 कुछ ही पूर्व, कुछ ही क्षण पूर्व दो भक्त आए थे, वो अच्छे चरित्र के नहीं थे। तो मैं नहीं चाहता कि तुम लोगों को पीड़ा हो, मुझे भी पीड़ा हो रही है, पहले सेवक को बुलाओ, गंगा जल से मैं धोऊंगा पैर, उसके बाद तुम लोग प्रणाम करना। तब गणेश महाराज को लगा, महाराज हमारे लिए कितने चिंतित हैं, वो स्वयं दूसरों के पाप लेने को तैयार है, स्वयं व्यथा लेने को तैयार है, दर्द लेने को तैयार है, चरणों में उनको पीड़ा हो रही है, परंतु ये पीड़ा दूसरों को न जाए, दूसरों को पीड़ा न हो, इसका कितना ख्याल रखते हैं। आश्चर्यचकित हो गए। फिर अद्भुत मेधा शक्ति थी पूज्य महाराज की। एक बार ऐसा हुआ कि उनके किसी लेख का अनुवाद किया गया और फिर बाद में उद्बोधन में छापने के पहले उनके पास ले जाया गया, तो उन्होंने पढ़ने को कहा। उसके पहले उन्होंने कहा कि पहले मुझे ओरिजिनल मेरा जो इंग्लिश में है वो पढ़ के सुनाओ, फिर बंगला पढ़ के सुनाओ। और क्या उनकी मेधा शक्ति, उसके बाद में बंगला में अक्षरशः किया गया था, केवल दो या तीन शब्द परिवर्तन किए गए थे। महाराज ने पकड़ लिया, क्यों इन शब्दों को क्यों निकाला? देखो, केवल भाव को रखना इतना ठीक नहीं है। जब अनुवाद करते हैं तो उनके शब्दों की भी एक, उनका भी एक मूल्य है, तो उसको भी रिस्पेक्ट देना पड़ेगा, उसको भी सम्मान देना पड़ेगा।
इस प्रकार से तुम स्वाधीनता नहीं ले सकते। हाँ, खुद का आर्टिकल हो तो अलग बात है, जब अनुवाद बोलते हो तो it should be faithful translation. तो ये महाराज इतनी मेधा शक्ति थी उनकी। फिर महाराज की इच्छा थी, पूज्य महाराज श्री की, प्रभु महाराज की, स्वामी शुद्धानंद जी महाराज के जितने आर्टिकल्स छपे हैं उनकी एक पुस्तक प्रकाशित हो। बहुत बार उन्होंने कहा उद्बोधन भवन में, पर वो लोग नहीं कर पाए, बहुत व्यस्त थे। तब उस समय महाराज फिर जब बहुत ही हताश हो गए, निराश हो गए, ऐसा लगता है कि मेरे जीते जी ये पुस्तक प्रकाशित नहीं होगी। ये बात जब पहुंची वहां पर उद्बोधन के महाराज के पास तो बहुत दुखी हुए। फिर उन्होंने महाराज को, चैतन्यानंद जी को कहा कि क्या तुम ये काम करोगे? बोले हाँ। तो फिर उन्होंने सब जितने लेख थे इधर उधर से बटोर करके उन्होंने ये पुस्तक प्रकाशित की। और पुस्तक प्रकाशित करके जो पहली कॉपी बेलूर मठ में मंदिर में देने और देनी पड़ती है प्रसाद के लिए, देने गए। साथ साथ पूज्य महाराज के लिए भी एक कॉपी लेकर गए। और पूज्य महाराज इतने आनंदित हुए। इसका मतलब स्वामी शुद्धानंद जी महाराज से उनका कितना लगाव था और कितना सम्मान उनको देते थे, स्वामी विवेकानंद के शिष्य थे, इस कारण ये परिलक्षित होता है। 22 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की बात है, चैतन्यानंद जी तीर्थ यात्रा के लिए उनको एक महीने के लिए छुट्टी मिली थी, तो वो जाना चाहते थे वहां पर केदार बद्री आदि में कहीं कहीं पर तीर्थ यात्रा जाना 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 चाहते थे। उसके लिए उनको छुट्टी भी मिल गई थी। तो उसके बाद में प्रणाम करने आए कि महाराज मुझे आशीर्वाद दीजिए, मैं तीर्थ यात्रा के लिए जा रहा हूँ। महाराज ने कहा अरे देखो उधर बिहार में लोग मर रहे हैं, इतना बड़ा फ्लड आया है, इतना बड़ा राहत कार्य चल रहा है, और तुम तीर्थ यात्रा में जाओगे? तुमको दिल में दुख नहीं होता है? इनकी सेवा करने की इच्छा नहीं होती है? तुम कल तक में मुझे बताओ कि तुम तीर्थ यात्रा जाओगे न रिलीफ वर्क में जाओगे? फिर दूसरे दिन आकर के महाराज का महाराज महाराज को उन्होंने कहा महाराज मैं राहत कार्य में जाऊंगा। महाराज इतने प्रसन्न हुए, बहुत आशीर्वाद दिया कि जाओ राहत कार्य करो। स्वामी विवेकानंद जी इतने इन गरीब लोगों के लिए कितना तड़पते थे, याद रखो तीर्थ यात्रा से ये कुछ कम नहीं है, ये बहुत बड़ी ये जो सेवा है ये पूजा है। ऐसा करके बहुत आशीर्वाद दिया। वहां जाकर के जैसी राहत कार्य समाप्त हुआ, अभी तो समाप्त भी नहीं हुआ था कि पटना के महाराज ने कहा कि पूज्य वीरेश्वर प्रभु महाराज का फोन आ गया है कि तुमको बोला है कि तुम तीर्थ यात्रा में चले जाओ।
इतना उन्होंने याद रखा कि मैंने एक साधु को ना बोला था तो उनको याद था, जैसे ही राहत कार्य समाप्त हुआ उन्होंने कहा जाओ अब तीर्थ यात्रा में जाओ। तो तीर्थ यात्रा में जाना पसंद करते थे, कोई यदि तीर्थ यात्रा में जाए तो पसंद करते थे। इसी के साथ साथ उनकी गरीबों के प्रति या जो पीड़ित लोगों के प्रति भी उनकी अनुकंपा ये भी देखने के लायक, और उधर तीर्थ यात्रा में वो जो यात्रा के लिए भी कितना महत्व देते थे वो भी उनका देखने लायक। तो इस प्रकार से स्वामी चैतन्यानंद जी बोलते हैं कि मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला पूज्य महाराज जी के पास। स्वामी ईशात्मानंद जी जो कि वेदांत सोसाइटी शिकागो के मिनिस्टर इंचार्ज हैं, अभी अमेरिका में देवी महाराज के नाम से भी प्रख्यात है। तो एक की बात, एक बार की बात है कि किसी एक सेंटर में पूज्य महाराज से आए हुए थे और रात को सब साधु ब्रह्मचारी बैठे थे महाराज के कमरे में। उसी समय उस सेंटर के अध्यक्ष महाराज आए और कहा, महाराज आपको जिस भक्त ने अभी खाना भिजवाया था वो पूछना चाहते हैं आपको कैसा लगा। तो महाराज ने कहा बोल देना अच्छा लगा। तो फिर वो गए अध्यक्ष महाराज और उस भक्त को जाके बोला, अरे खूब ভালো হয়েছে আপনার খাওয়া, महाराज बोलছেন खूब ভালো হয়েছে, आपका खाना खूब अच्छा हुआ है, उनको खूब अच्छा लगा है, खूब आपकी प्रशंसा की आपके खाने की। अब ये जो कुछ भी बोल रहे थे उनको पता नहीं था कि इधर महाराज को सुनाई दे रहा है। <laughs> महाराज ने तो केवल इतना ही कहा था, बोल देना अच्छा हुआ है। जब वो वापस आए कमरे में तो बोले तुमने जो कुछ कहा है ना वो खूब अच्छा हुआ है। <laughs> पर खूब शब्द को निकाल लेने से खूब अच्छा होता। <laughs> इस प्रकार से महाराज विनोद करते थे। स्वामी गौरीकांतानंद बालकृष्ण महाराज के नाम से अब जानते हैं, अभी Rajkot में ही हैं। तो ये बम्बई में उनके महाराज से, बम्बई में महाराज से उन्होंने दीक्षा ली थी, उसके पहले की बात है, जब भी दीक्षा नहीं थी उसके पहले। तो जब महाराज के दर्शन करने जाते थे तो दीक्षा के बाद, दीक्षा के पहले भी उनसे मिलने जाते थे, उनका दर्शन करने जाते थे। और दीक्षा के बाद की बात है, महाराज को बोला कि महाराज ईश्वर दर्शन के लिए कितने जप करने पड़ेंगे? <laughs> माँ ने कहा यहाँ तुम्हारा मैथमेटिक्स काम नहीं करेगा। <laughs> फिर उनके पिताजी को बोला, ये लड़के को आप कैसे संभालते हैं, संभालना मुश्किल होता होगा ना। <laughs> बच्चे जैसे सब प्रश्न में सब पूछता रहता है। तो जो भी वो उन्होंने बताया कि ये कोई मैथमेटिक्स नहीं है, ये व्यक्ति की खुद की व्याकुलता पर आधारित है। इतना जप करने से भगवान लाभ हो जाएगा ऐसी कोई गारंटी नहीं है, पर व्याकुलता के ऊपर सब कुछ है और कितनी साधना, कितना साधना, कितनी साधना करेंगे, किस प्रकार से करेंगे, इसके ऊपर आधारित है। एक बार महाराज, महाराज जी जब बम्बई आए हुए थे तो अध्यक्ष थे निरामयानंद जी उस वहाँ के। उस समय महाराज की, महाराज का स्वास्थ्य कैंसर ऑलरेडी हो चुका था, उसके बाद की बात है, तो अस्वस्थ थे। तो सब लोगों ने सोचा ऊपर में उनका कमरा है, वहाँ ले जाने के लिए उनको कुर्सी में बैठा करके ले जाएंगे। तो महाराज ने कहा, महाराज हम आपको कुर्सी में बैठा करके ऊपर ले जाएंगे। तो महाराज ने चुटकी भरते कहा, लोग, तुम लोग मुझे ऊपर ऊपर और ऊपर ले जाओगे ऐसा लगता है। <laughs> मतलब एकदम ऊपर ले जाओगे। फिर एक बार दीक्षा के समय उनको यह ड्यूटी दे दी गई कि मराठी भक्तों को वो जो कुछ इंस्ट्रक्शन है वो मराठी में समझा देंगे। तो जब रामगोपाल महाराज ने कहा कि उसको बोला हमने बालकृष्ण को कि वो मराठी में समझा देगा जितने ये इंस्ट्रक्शन है, महाराज ने कहा उसको बोलना उसने क्या समझाया है उन लोगों को वो, वो मुझे समझा दे। फिर बोला अभी तक तो हम ही लोग सबको समझाते थे, अभी ये हमको समझाएगा। <laughs> ऐसा करके उन्होंने मजाक की। अब हमको समझाने, अभी, अभी हम समझाने की बारी अभी तुम्हारी है, हम ही सबको समझाते थे, अभी सब समझाने की बारी तुम्हारी है, ऐसा करके उन्होंने मजाक किया। फिर जब चंडीगढ़ में उनका पोस्टिंग हुआ तो प्रणाम करने गए, बोले, कहाँ जा रहे हो चंडीगढ़, तो वो तो बहुत ठंडी जगह है, स्वेटर वगैरह है? बोले नहीं। तो उन्होंने फिर एक मोटा वाला स्वेटर निकाल करके दिया। फिर सेवक लोग को बोला इसको बहुत ज़्यादा नाश्ता कर दो, बैठे बैठे क्या करेगा ट्रेन में, यह व्यस्त रहेगा, नाश्ता करते करते जाएगा। सब लोग बहुत हंसे, ओ बहुत ज़्यादा नाश्ता दिया गया उनको। <clears throat> स्वामी शिव प्रदानंद सैकतेश महाराज के नाम से विख्यात है। 1972 की बात है, वे पुरुलिया विद्यापीठ में थे। तब उस समय कुछ कार्यक्रम के लिए आए थे, तो कार्यक्रम के बाद ही आ, उस समय मंत्र दीक्षा हुई। तो मंत्र दीक्षा के बाद सब लोग का प्रणाम चल रहा था। उसके बीच में एक इलेवेंथ स्टैंडर्ड का विद्यार्थी आकर के प्रणाम किया, महाराज आपसे एक निवेदन है, आज हमारा क्रिकेट मैच है, तो दोनों टीमों के साथ हम चाहते हैं आपका फोटोग्राफ हम लेना चाहते हैं, पर आज तो आप बहुत टायर्ड होंगे, तो कल आपके साथ हम फोटो खिंचाएंगे दोनों टीम। बोले कल क्यों? बोले आज तो आप टायर्ड होंगे, तुम क्या मुझे बूढ़ा समझते हो क्या? <laughs> ऑलरेडी उनकी उम्र तब अस्सी साल ही होने वाली। बोले तुम मुझे बूढ़ा समझते हो, मैं युवक हूँ, चलो अभी के अभी फोटो खिंचवाते। उसी समय चले गए, अभी दीक्षा से बाहर निकले हैं, चले गए मैदान में, और मैदान में दोनों टीमों के साथ बहुत सारे फोटो खिंचवाए। उसके बाद में महाराज ने बोला मुझे बैट दो। बैट दे करके जैसा बैट्समैन बैटिंग करने की अदा में खड़े रहते हैं, सब खड़े खड़े रहे। बोले ऐसा एक फोटो मेरा खींचो, ऐसा फोटो उनका खींचा गया। अच्छा देखो ये मेरा बैटिंग ठीक हुआ कि नहीं, बैट पकड़ने का ठीक हुआ कि नहीं। अरे ये तो बहुत बड़े क्रिकेट प्लेयर थे, अपनी स्कूल को रिप्रेजेंट किया था, तो स्वाभाविक है उनका तो बैट पकड़ना ठीक ही होगा। पर इस प्रकार से विद्यार्थियों के साथ इतने घुल मिल जाते थे स्टूडेंट्स, ऐसा लगता था हमारे में से एक है, ये इतने पूरे रामकृष्ण मठ मिशन के प्रेसिडेंट हैं, ऐसा कोई उनको ऐसा कोई डर भी नहीं लगता था। उनको लगा कि हमारा फ्रेंड है, उसी के समान चले गए। इलेवेंथ स्टैंडर्ड का स्टूडेंट चला गया कि हम आपके साथ फोटो खिंचवाएंगे। हमारे ने फोटो खिंचवाया भी और एक अलग एक्स्ट्रा पोज दिया बैट के साथ। ये महाराज की इतनी वह बच्चों के प्रति, विद्यार्थियों के प्रति इतना प्रेम था। एक सन्यासी ने कुछ संस्मरण उसमें लिखे हैं, नाम नहीं दिया है। तो वे बताते उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है, 1976 की। तो ट्रस्टियों की मीटिंग चल रही थी। जो मंदिर है, बड़ा मंदिर, उसके सामने जो बिल्डिंग है उसको पहले हेडक्वार्टर बिल्डिंग कहा करते थे, पुरानी बिल्डिंग। अभी तो हेडक्वार्टर बिल्डिंग मेन गेट के पास चली गई, पर पुरानी हेडक्वार्टर बिल्डिंग की बात है। ऊपर में मीटिंग चल रही थी ट्रस्टियों की। उसी समय फोन आया, तो ये स्वामी जी जो जिन्होंने लिखे संस्मरण, उन्होंने फोन उठाया, बोले कि हम मुझे वीरेश्वरानंद जी महाराज से बात करनी, प्रभु महाराज से, वीरेश्वरानंद जी महाराज से बात करनी है। बोले वो तो अभी मीटिंग में है, तो क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ?
तो उन्होंने कहा मेरा नाम अवधूत है। तो स्वामी जी ने पूछा अवधूत, वो जो मरुतीर्थ हिंगलाज के लेखक अवधूत बहुत फेमस थे वो अवधूत। हाँ बोले वही मरुतीर्थ हिंगलाज के लेखक। अरे तो आपको क्या काम पड़ा, क्या मैं जान सकता हूँ? मैं तो बाद में बोल दूंगा उनको, वो आपको फोन, उनके सेवक आपको फोन करा देंगे, पर मैं जान सकता हूँ आप क्यों फोन करना, उनके साथ क्यों फोन, क्या बात करना चाहते हैं? तो उसने कहा कि, कि बात ऐसी है कि एक मन, एक आदमी है, वो एकदम मरणासन्न है और डॉक्टर लोगों ने जवाब दे दिया कि ये हम लोग इसको बचा नहीं सकते, तो अभी हमको महाराज के साथ बात करनी, उनके आशीर्वाद से वो बच जाएगा। <clears throat> तो फिर उनको पूछा, अरे आप तो तांत्रिक है, आप ही तो माँ काली से बोल सकते हैं, आप ही माँ काली को बोल करके उसको ठीक कर सकते हैं। बोले हाँ मैं तांत्रिक हूँ, मैंने माँ काली से बात की, माँ काली ने मुझे कहा बेलूर मठ में स्वामी वीरेश्वरानंद नाम के एक स्वामी जी हैं, उनके आशीर्वाद से ही यह ठीक होगा और किसी के आशीर्वाद से ठीक नहीं होगा। ये महाराज तो अक्के बक्के रह गए। फिर बाद में वो संदेश उन्होंने उनके सेवक को दिया, फिर सेवक ने उनकी बात करा दी। फिर उन्होंने पूछा था बाद में, अच्छा फिर महाराज ने क्या बात की? तो महाराज ने मुझे ऐसा ही कहा, ठीक है मुझे नंबर दे दो, मैं जो करना है मैं कर लूँगा। उनको फिर बताया नहीं कि उन्होंने उनको क्या कहा या कुछ भी, उसके बाद की कोई बात किसी को पता नहीं है। पर इससे क्या परिलक्षित होता है, माँ काली बड़े तांत्रिक को बोल रही है कि स्वामी वीरेश्वरानंद के आशीर्वाद के बिना वह ठीक नहीं होगा। बाबा रे, कितनी शक्ति पूज्य महाराष्ट्र में थी उस छोटी सी फ्रेम में, हम कल्पना नहीं कर सकते हैं। ये धीरे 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 ये सब बातें जब बाहर आ रही है, हम लोग तो उस समय एकदम जैसा साधारण जैसे बात करते थे उसी पर बात करते थे, पर उनके इस छोटी सी फ्रेम के भीतर में ऐसी अस-, असामान्य ऐसी शक्ति, अद्भुत आध्यात्मिक शक्ति, अलौकिक शक्ति, उनमें है, इसका अंदाज किसी को वो नहीं देते थे, किसी को नहीं। अपने आप को छुपा के रखा था। अपना बर्थडे भी किसी को नहीं बताया, ये चाहते भी नहीं कि उनका गुणगान हो। किसी ने गलती से किसी ने गुरु महाराज की जय बोल दिया कि चुप, केवल रामकृष्ण देव की जय बोलना है, मेरी जय नहीं बुलाना है। बहुत नाराज हुए थे, डांटा था उनको, मतलब अपने आप को छुपा करके रखा था। केवल श्री रामकृष्ण की महिमा का बखान करने को बोलते थे, पर ये सब छुपा करके रखा था। इतनी शक्तियां उनमें थी, अलौकिक शक्तियां, किसी को इसका अंदाज नहीं लगा था। जब तक वे धराधाम पर थे तब तक किसी को अंदाज नहीं लगा। पुरुलिया विद्यापीठ की बात है, उन्नीस सौ बयासी में पूज्य महाराष्ट्र गए थे, तो दीक्षा होगी, तो दीक्षा के पहले सब फॉर्म उनको दिए गए। तो जितने फॉर्म थे लगभग तीस या सत्तर, सत्तर लगभग फॉर्म शायद थे, तो सब उन्होंने पास कर दिए, केवल दो फॉर्म उनका अलग रख दिया, मतलब उनकी दीक्षा नहीं होगी। अब उसमें से एक तो ऐसे थे जो कि उस आश्रम में सुबह से लेकर शाम तक काम करते थे, वहाँ के स्टाफ मेंबर थे, बहुत डिवोटेड, बहुत डेडिकेटेड, रात रात तक जग कर के काम करते थे, दस दस बजे तक जग करके काम करते थे। तो वहाँ के जो अध्यक्ष महाराज थे उन्होंने कहा महाराज, जो सचिव महाराज थे उन्होंने कहा महाराज ये तो बहुत ही सिंसियर है, बहुत डिवोटेड है, आपने उनका फॉर्म क्यों अलग कर दिया? फिर महाराज ने कहा उसने गलत लिखा है फॉर्म में कि मेरी दीक्षा नहीं हुई, उसकी दीक्षा हो गई है। न महाराज उसको कभी मिले। ये जो सचिव महाराज हैं जो कि दिन रात उसके साथ काम कर रहे हैं, उसको भी पता नहीं है कि उसकी दीक्षा हो गई। ये महाराज ने केवल फॉर्म देख करके बोल दिया इसकी दीक्षा हो गई है। क्या शक्ति, कैसी अलौकिक शक्ति। और फिर उन्होंने उसको बुलाया कि तुम्हारी दीक्षा हो गई? बोले हाँ। बोले क्यों गलत लिखा कि मेरी दीक्षा नहीं हुई? बोले बात ऐसी है कि मेरी दीक्षा केवल चार या पांच साल की उम्र में हुई थी, मैं बहुत छोटा था, मुझे याद भी नहीं, और मैंने अपने गुरु का चयन नहीं किया, कुल गुरु के पास सबको लेना पड़ता है, इसलिए मैंने लिया था, तो मैं उसको दीक्षा नहीं मानता हूँ। तो मैंने तो दीक्षा नहीं ली थी, मेरे को दिलाई गई थी, इसलिए मैंने लिखा नहीं, मैंने नहीं ली। फिर जा कर के जाओ महाराज को बोलो। फिर महाराज को, महाराज को बोला कि, बोले ठीक है। फिर दीक्षा दिया उन्होंने, पर ये कहा कि कुल गुरु ने जो मंत्र लिया है उसका भी जप करना।
ये सम्मान देते थे महाराज, जिसने पहले गुरु के पास दीक्षा ली है उसका उस मंत्र को और उस गुरु को सम्मान देते थे महाराज। पर देखते क्या है हम लोग कैसी अलौकिक शक्ति पूज्य महाराष्ट्र में थी कि वो तुरंत उनको पता लग गया, हाँ <laughs> दीक्षा ले ली इसने। चेरा पूंजी की बात है तो जैसा होता था हर एक आश्रम में, अधिकांश समय भोजन के बाद सब लोग आते थे महाराज के कमरे में और बहुत हंसी मजाक बहुत होता था। महाराज बहुत हंसाते थे, कहाँ कहाँ की सब गपशप, कहाँ कहाँ की सब बातें बोलते थे, कई जोक्स बोलते थे, सब लोगों को बोलते थे तुम लोग करो, तुम लोग बोलो, ऐसा बहुत मजा करते थे। तो वही आस प्रयास हो रहा था। तब एक इन्होंने क्या किया, ये साधु ने भानु बनर्जी के हास्य व्यंग इसकी रिकॉर्ड लगा दी। तो महाराज इतना जोर से, इतना हंसे, इतना हंसे, <laughs> उनको इतना आनंद आया। तो रिकॉर्ड पूरी हो गई। बोली इसकी सेकंड साइड है क्या? बोले हाँ सेकंड। बोले सेकंड साइड भी लगाओ, <laughs> सेकंड साइड भी ये। फिर उन्होंने कहा हंसते हंसते मेरा पेट फूल गया, भानु बनर्जी सचमुच ही जीनियस है, ऐसा महाराज ने कहा। तो ये पूज्य महाराज श्री वीरेश्वरानंद जी महाराज, उनमें असाधारण शक्ति, जैसे स्वामी गंभीरानंद जी महाराज ने कहा कि उनमें असाधारण एक गुरु शक्ति का आविर्भाव उनमें हुआ था, बिल्कुल ठीक बात है। स्वामी गंभीरानंद जी महाराज जो कि ग्यारहवें अध्यक्ष थे रामकृष्ण मठ मिशन के, उन्होंने जो स्मृति सभा थी उसमें कहा था कि वीरेश्वरानंद जी महाराज में एक विशेष विशिष्ट गुरु शक्ति का आविर्भाव हुआ था। उसी शक्ति के कारण उनको इस प्रकार से उन्होंने उस समय के जमाने में पचहत्तर हजार से अधिक अधिक लोगों को मंत्र दीक्षा दी। उस समय जबकि और एक सेंटर को छोड़ के बाकी सब सेंटर्स भारत के उन्होंने सब भ्रमण किया, कितने सारे मंदिरों का उद्घाटन किया, कितने सारे मंदिर का निर्माण करवाया। इधर शिव ज्ञान से जीव सेवा में भी कई सेवा के प्रोजेक्ट, विशेष करके रूरल डेवलपमेंट, ट्राइबल डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स कितने शुरू कराए। इधर रामकृष्ण देव के मंदिर की भी उन्होंने उसी प्रकार से कई मंदिरों की प्रतिष्ठा करवाई, अपने हाथ से प्रतिष्ठा की और उनको बनवाया। दोनों work and worship must go in hand in hand, ये जो ब्रह्मानंद जी महाराज ने कहा था वो भी वही कहा करते थे, दोनों साथ में करना, उन्होंने दोनों ही किया। इधर रूरल डेवलपमेंट, ट्राइबल डेवलपमेंट उस पर भी भार दिया, इधर मंदिर पर भी भार दिया। इतना ही नहीं, रामकृष्ण विवेकानंद साहित्य के प्रचार प्रसार में इतनी दिलचस्पी बताई। हमेशा बोलते थे ब्रह्मचारी को मिशनरी जील होनी चाहिए, देखते नहीं वो क्रिश्चियन मिशनरी किस प्रकार की उनमें जील होती है, जैसे जाते हैं तो पहले वहां की भाषा सीखते हैं, कितने उत्साह से लोग काम में लग जाते हैं।
तो इस प्रकार से उसी प्रकार की मिशनरी जिल हम लोगों में होनी चाहिए प्रचार प्रसार के मामले में, खास करके ठाकुर माँ स्वामी जी के संदेश को प्रचार प्रसार करने के लिए हमारी सभी जितनी भी सुविधाओं को त्याग करके, बलिदान दे करके हम लोगों को ठाकुर माँ स्वामी जी का जो भाव है आज के युग के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण, उस विचारधारा का प्रचार प्रसार करना होगा। उसमें भी वो इतना ही आगे थे। इधर उनका जो कंट्रीब्यूशन इतना अद्भुत, उनकी जो लीडरशिप क्वालिटी कि किसको क्या काम देना, डेलीगेशन देना, एम्पावर करना, ये सब उनमें आई थी। 19 दीर्घ वर्षों तक उन्होंने रामकृष्ण संघ का नेतृत्व जो किया था, उनके नेतृत्व में डेवलपमेंट कैसा हुआ? Both horizontal and vertical, qualitative as well as quantitative, दोनों प्रकार के। And not only spiritual activities, also cultural activities, also educational activities, also rural and tribal development activities, सभी का विकास हुआ। खास करके उनका सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन में से एक कि 1980 में जो उन्होंने खास कन्वेंशन बुलाया भक्तों का, पहला कन्वेंशन 1926 में हुआ था, 1926 में। दूसरा कन्वेंशन पूरे वर्ल्ड में से 10,000 से अधिक डिवोटीज आए, संन्यासी भक्त, और इस प्रकार से 7 दिनों तक अद्भुत वह चला था, बहुत बड़ा महान वह ज्ञान यज्ञ। और उस समय महाराज ने जब अपना प्रवचन दे रहे थे तो उन्होंने ऐसा हाथ करके कहा था कि रामकृष्ण संघ, ऐसा हाथ हिला करके कहा, रामकृष्ण संघ इसमें केवल संन्यासी नहीं है, जितने तुम लोग बैठे हो, जितने गृहस्थ भक्त, ये भी इस रामकृष्ण संघ के सदस्य हैं और तुम्हारा भी सब गृहस्थ भक्तों का भी कर्तव्य हो जाता है। जिस प्रकार से संन्यासी लोग कठोर परिश्रम कर रहे हैं श्री रामकृष्ण विवेकानंद भावधारा के अनुसार काम करने के लिए, सेवा कार्य करने के लिए, प्रचार कार्य करने के लिए गृहस्थ भक्तों को भी आगे आना पड़ेगा। फिर उन्होंने रामकृष्ण विवेकानंद भाव प्रचार परिषद इसका सृजन किया। आज तो वो बहुत आगे बढ़ गई, करीब 1000 से अधिक सेंटर हो गए सारे देश में। पर उसका उत्सव हुआ पूज्य महाराज श्री के उस अत्यंत प्रेरणादायी प्रवचन में जो उन्होंने 1980 कन्वेंशन में कहा था, और कहा था सभी भक्त, गृहस्थ भक्तों को कम से कम एक बच्चे को, अनाथ बच्चे को तुम गोद में ले लो, एडॉप्ट करो, फिर जितना हो सके दूसरों की सेवा करो, गरीबों की सेवा करो। ये सब उन्होंने जो दिया था उसके बाद तो कितनी जगह पर छोटे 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 सेंटर खुल गए सेवा सेवा कार्य में लग गए गृहस्थ भक्त। एक बहुत बड़ा बूस्ट उन्होंने पूरे संघ को दिया 1980 में जाने के पहले। और 1985 में जो यूथ कन्वेंशन हुआ दिसंबर में, उसकी भूमिका उन्होंने कर दी थी। और जब नेशनल यूथ डे हुआ 12 जनवरी 1985 में, तब उन्होंने विशेष करके सब जगह सर्कुलर दे दिया हर एक सेंटर में कि ये एक, एक बहुत बड़ी ये सुनहरी ये सुनहरा मौका है और 12 जनवरी राष्ट्रीय युवा दिन के रूप में मनाने का जो निर्णय लिया है सरकार ने, तो अब इसको सुनहरे मौकों को गंवाना नहीं चाहिए। हर एक सेंटर को बड़े पैमाने पर युवा यूथ कन्वेंशन युवा लोगों के लिए कार्यक्रम वगैरह करने चाहिए। बहुत तब से यूथ कन्वेंशन वगैरह शुरू हुए। एक बेलूर मठ में सबसे बड़ा जो यूथ कन्वेंशन हुआ, पूज्य महाराष्ट्री स्वयं उसमें उन्होंने जाकर के प्रवचन दिया और ये नेशनल यूथ डे का उन्होंने आरंभ करवाया। तो जो कंट्रीब्यूशन है पूज्य महाराष्ट्र का रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण संघ के लिए, वो अनूठा है, न केवल आध्यात्मिक जगत में वरन सभी दृष्टि से एक अनूठा उनका प्रदान है। पूज्य महाराष्ट्र के चरणों में प्रणाम करके आज समापन करते हैं। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।